दोस्तो जैसे कि आप इस ख्रीन पर देख सकते हैं यहां पर मैंने अप डिजीपे को ओपन करक्था है और इसका जो बर्जन है आप यहां पर बर्जन देख सकते हैं बर्जन 7.0 है दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डिजीपे बॉलिट से अपने डिजीटिल सेवा पोटल में कैसे रिचार्च कर सकते हैं मैं यहां से 500 पे जो है डिजीटिल सेवा पोटल में ट्रांसर करूँगा तो कि डिजीटिल सेवा पोटल से जब भी कोई अमकार्या करते हैं तो बहाँ पर भी हमें पेमिट कातना होता है तो दोस्तो आज कि वीडियो को कम्प्लीट बाज करने के बाद आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि आप अपने डीजी पी बॉलेट के दो आपने डीजिल सेवापोटल को रिचार्च कर सकते हैं तो इस व्यालेंज में से 500 पे का व्यालेंज जो है हम डिजाल शेवर पॉटिल में ट्रास्पर करेंगे, दोस्टेश ट्रास्फर करना के लिए, यहां पर आप देख सकते हैं, वाले तोप अपॉप, यहां पर बाले तॉप अपको एक उप्शन दिया गया है, सिम्पली आपक पोटल में वैलिन्स आप कम से कम यहां पर जो मिनियूम वैलिंस है वो 500 रुपी आपको रखनाए होगा 500 रुपे से कम का वैलिन्स आप अपने पोटल में टांस पर नहीं कर सकते हैं ठीक है यहां पर अमांट आपको एंटर कर लेना है इसके बाद यहां पर टिक करेंगे और यहां पर स्कैन करेंगे अपनी फिंगर को इंगर प्रिंट सक्षेज होने के बाद देखिए दोस्तों यह successful हो चुका है अब हमारे डिजीटिल सेव पोटल में यह 500 रुपे एड हो चुके हैं ठीक है तो दोस्तों इस प्रकार आप अपने डिजीपी बॉलेट से भी बहुत आशानी से अपने डिजीटिल सेव पोटल को रिचार्ज कर सकते हैं वैलिन्स एड अगर आपके डिजीपी में इतना वैलेंस नहीं है तो दोस्तों यहां से आप उस अकाउंट से भी आप यहां पर वैलेंस निकाल सकते हैं जो कि आपकी CSCID से रिच्टेड है देखिए दोस्तों मैंने अपने खुद के अकाउंट से 500 रुपे यहां पर निकाले थे ठीक है जिसमें से मैंने अभी आपको 500 रुपे आप टोप अप करके दिखाए हैं देखिए यहां पर माइनस में आ गया यह 500 रुपे ठीक है दोस्तों यह जालकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सेयर करना ना भोले अगर आपको इस वीडियो को समयने में कोई भी प्रॉ